होटल दे ग्रेंड पैलेस बनाएं अपने एक फूपसूरत पायादगार पलों को और भी खास दा ग्रेंड पैलेस के परिने बंदन के साथ चाहिं बातिका के पास बोपाल रोट दा गर एक घर में अचानक से तक्रीवन आठ फिट लंबा धामन प्रिजाती का साप निकलने से दहशत फैल गई बताया जा रहा है कि ये साप सौफे के नीचे छिपकर बैठा हुआ था मामला जबलपुर जिले के तिलवारत हाना च्षेतर के बाजना मठ से सामने आया जहां रहने वाले अशोक कुमर परस्ते के घर में ये साप आ गया था इस बात की सूचना सर पे विश्य सग्डे को दी गई तो मौके पर गजेंदर दुबे रैस्क्यू करने के लिए पहुँचे जहां साप को पकड़ कर सुरक्षित तरीके से जंगल में छोड़ दिया है हालाकि ये साप जहरीला नहीं होता ज्यादतर चुहे खाने के कारण इसे रैट स्नेक कहते हैं इसी साप को धामन अशडिया और घुड़ा पचार भी कहा जाता है बाजनामठ निवासी असोब परस्ते के घर में सुबह साले दस वजे एक आठ फिट लंबा सांप प्रवेश कर गया जिसे देखकर परिजनों में देहशत ब्याप्त हो गई उन्होंने ततकाल इसकी सूचना दी मौके पर पहुँचकर हमने रेस्क्यू करते हुए सर्प को पकड़ लिया है ये सर्प अधिकतर चूहे खाने के कारण रेट इसने कहलाता है इसे धामन भी कहते हैं और असाल में प्रजनन करने के कारण इसे असड़िया भी कहा जाता है घोड़ा पचाड भी इसी साप का नाम है रत्ति भर भी इसमें जहर होता नहीं है बहुत ही सीधा साप होता है गर्मी से व्याकल होकर के यह संबहत हो है अशोक के घर में प्रवेश कर गया था साप को पकड़ करके उसके प्राकरतिक रहवास बरगी के जंगल में सुरक्षित छोड़ दिया गया है जबलपूर से हरीश दुबे सागल टी बिने उजो होटल दा ग्रैंड पैलेस बनाएं अपने खुबसूरत बायादगार पलों को और भी खास दा ग्रैंड पैलेस के परिने बंदन के साथ शौदिस हमारों वा पाइटियों को खास बनाने के लिए मनमोहक साथ सज्जा के साथ स्वादिस्ट खाने का जय का लीचे हमारे प्योर वेज के ट्रिंग के साथ शाल पार्किंग एरिया सीसी टीवी से सुरक्षित कैंपस हमारा पता है होटल दा ग्रैंड पैलेस साइबाटिका के पास वोपाल रोड सागर मद्रदेश